एक्ट्रेसेस के बीच कैट फाइट के चर्चे तो हमने कई बार सुने हैं और देखे भी हैं, लेकिन जब किसी एक पर मुसीबत का पहाड़ टूट पड़ता है तो दूसरा उनके सपोर्ट में हमेशा नजर आता है। लेकिन फलक नाज के केस में ऐसा नहीं हुआ है। जी हाँ, बिग बॉस OTT 2 में फलक नाज जो हमें नजर आ रही थी, उन्होंने अब अपने इविक्शन इंटरव्यू यानी कि बिग बॉस के घर से बाहर आने के बाद अपनी खास फ्रेंड dipika kakkar के बारे में कुछ बातें कही हैं। फलक नाज और dipika kakkar टेलीविजन के मोस्ट पॉपुलर फेसेस में से माने जाते थे और ये दोनों ही काफी अच्छे फ्रेंड्स थे ससुराल सिमर का सीरियल के दिनों से। इन दोनों को ही साथ में काफी पसंद किया जाता था, लेकिन अनफॉर्चुनेटली ये दोनों अलग-अलग हो गए हैं। फलक नाज की फैमिली ने पिछले कई महीनों में काफी कुछ सफर किया है, जहां पर उनके भाई शीज़ान खान पर तुनिशा शर्मा को लेकर कई तरह के इल्जाम लगे थे। वहीं इस पर फलक नाज कहती हुई नजर आई है कि इस टफ सिचुएशन में dipika kakkar ने उनसे संपर्क करने की कोशिश ही नहीं की है। falaq naaz ने dipika kakkar के लिए कहा है कि वो हमेशा मेरी दुआओं में है, लेकिन मेरी जिंदगी में नहीं है। मैं एक इस तरह की इंसान हूँ कि अगर मैं किसी से क्लोज हो जाती हूँ तो मैं एक्सपेक्ट करने लग जाती हूँ कि एक बार वो मुझसे बात कर ले, हाल चाल पूछ ले। जब आप किसी से अटैच्ड हो जाते हैं तो आप उनका इग्नोरेंस सहन नहीं कर पाते हैं। उसी के साथ वो कहती हैं, मुझे पता है कि dipika kakkar मुझसे बहुत प्यार करती हैं, लेकिन सिर्फ एक कंप्लेन है मुझे उनसे कि आप अपनी जिंदगी में इतनी बिजी कैसे हो सकती हो कि आपके पास मेरे लिए टाइम ही नहीं हो। हमारे बीच कोई भी लड़ाई झगड़ा नहीं हुआ था, बस हम ड्रिफ्ट अवे हो गए थे। वो ये भी कहती हुई नजर आई थी कि हमारा रिश्ता बहनों की तरह था और वो बहुत ज्यादा खुश थी ये जानने के बाद कि उन्होंने बेटे रूहान को जन्म दिया है। फलक नाज के अकॉर्डिंग वो ये भी कहती हुई नजर आई थी, मैंने उनसे ये भी पूछा कि क्या उन्हें अपनी आइडेंटिटी लूज करने में कोई प्रॉब्लम है, पर उस पर वो कहती नजर आई थी कि नहीं, वो खुश है और ऐसा कुछ भी नहीं है। तो अगर दीपिका खुश है तो मैं भी खुश हूँ। लोगों के ओपिनियंस मैटर ही नहीं करते हैं। दीपिका वेल सेटल्ड है और लोगों को उनके बारे में पॉजिटिवली बातें करनी चाहिए। वेल, इसी के बाद इनके बीच अच्छे टर्म्स नहीं रहे हैं और ये दोनों ही ऐसे चाहते हैं कि अगर वो खुश हैं तो मैं भी खुश रहूं। वेल, इस अपडेट को लेकर आपकी क्या राय है, do let us know in the comment section below. और ऐसी और अपडेट्स के लिए stay tuned to Telly Bytes.
For top serials on sets to personal interviews and fun segments with actors, subscribe to TellyBytes right away.